दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में शानदार जीत के बाद दूसरे टेस्ट मैच में भी भारतीय टीम के धुरंधरों ने दक्षिण अफ्रीकी गेंदबाजों की जमकर खबर ली। भारत ने दूसरे दिन पाँच विकेट पर 601 रन बनाकर पारी घोषित कर दिया। दूसरी तरफ दक्षिण अफ्रीकी टीम अपनी पहली पारी में मात्र 36 रन पर तीन विकेट गंवाकर संघर्ष कर रही है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि भारत यह मैच जीत जाए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पहले टेस्ट मैच में दोहरा शतक बनाने वाले मयंक अग्रवाल ने लगातार दूसरे टेस्ट मैच में भी शतक जड़ा, जबकि कप्तान विराट कोहली ने दूसरे टेस्ट मैच में दोहरा शतक लगाकर साबित कर दिया है कि आखिर क्यों उन्हें दुनिया का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज कहा जाता है। हालांकि पहले टेस्ट मैच में धूम मचाने वाले स्टार बल्लेबाज रोहित शर्मा दूसरे टेस्ट मैच में बड़ी पारी खेलने में नाकाम रहे। भारत की तरफ से बेशक कप्तान विराट कोहली ने दोहरा शतक जड़ा, लेकिन मैच के दूसरे दिन भारतीय पारी में आकर्षण का केंद्र रहे ऑलराउंडर बल्लेबाज रविंद्र जडेजा। आखिरी में जडेजा ने जमकर अफ्रीकी गेंदबाजों की कुटाई की। जडेजा की बल्लेबाजी देख दक्षिण अफ्रीकी कप्तान फाफ डुप्लेसिस भी हैरान रह गए। हालांकि अपने शतक में जडेजा मात्र 9 रन से चूक गए, लेकिन इक्यानवे रनों की तूफानी पारी खेल रविंद्र जडेजा ने करोड़ों भारतीय फैंस का दिल जीत लिया। इस दौरान रविंद्र जडेजा ने एक छक्का इतना जोरदार लगाया कि एक समय ऐसा लगा कि गेंद आसमान से नीचे आई ही नहीं। हालांकि ग्रेविटी की वजह से ऐसा बिल्कुल मुमकिन नहीं है कि गेंद ऊपर से नहीं आई हो। हाँ, ऐसा हो सकता है कि गेंद स्टेडियम से काफ़ी दूर गिरी हो और कैमरामैन इसे देख नहीं पाए।